महिलाओं के वोट में बहुत ताकत है। वो सरकार को ताज पहना सकती हैं तो ज़मीन पर पटक भी सकती हैं। मध्य प्रदेश की दोनों ही लीडिंग पार्टियाँ ये बात अच्छे से जानती हैं, इसलिए तो चुनावी साल शुरू होते ही बीजेपी हो या कांग्रेस, दोनों ही पार्टियाँ महिलाओं को लुभाने वाले एक के बाद एक घोषणाएँ करने लगी। मगर अचानक कैलाश विजयवर्गीय की टिप्पणी और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ का ट्वीट राजनीतिक गलियारों में चर्चा का विषय बना है।
महिलाओं को लाभान्वित करने वाली घोषणाएँ अभी थमी भी नहीं थी कि कैलाश विजयवर्गीय की टिप्पणी ने सबको एक नया मुद्दा परोस दिया। अब बात बीजेपी के कथनी और करनी पर आकर अटक गई। ऐसे में विपक्ष को करारा मुद्दा हाथ लग गया। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने ट्वीट करके वो सारे मुद्दे उजागर कर दिए जिसकी वजह से महिलाएँ थोड़ी परेशान हैं। बात बड़े इत्तेफाक की है कि जब पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ये ट्वीट कर रहे थे तो उसी वक्त मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan रतलाम में महिलाओं का सम्मेलन कर रहे थे। पहले आपको बता दें कि कमलनाथ ने ट्वीट में क्या लिखा। मध्य प्रदेश जैसे देश के हृदय प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने महिलाओं का अपमान और उत्पीड़न करने की कसम खा ली है। भाजपा के एक नेता ने कल हमारी बेटियों के वस्त्रों के बारे में अत्यंत शर्मनाक टिप्पणी की और उन्हें शूर्पणखा कहा। जबलपुर में शराब की दुकान का विरोध कर रही बहनों के ऊपर शिवराज सरकार ने पुलिस से बर्बरता पूर्वक दमन कराया। उनके बाल पकड़कर घसीटा गया। कटनी में एक महिला का निधन होने के बाद उसका शव ले जाने के लिए एंबुलेंस नहीं मिली और परिजनों को मृतक के गहने बेचकर एंबुलेंस की व्यवस्था करनी पड़ी। मुरैना में मुख्यमंत्री जी मंच से महिला हितैषी भाषण देते रहे और एक महिला सभा में खड़ी अपनी पीड़ा को लेकर रोती रही। यह तो सिर्फ वे घटनाएँ हैं जो पिछले तीन चार दिनों में मध्य प्रदेश में घटित हुई हैं। शिवराज जी की सरकार में पिछले 18 सालों से प्रदेश महिला उत्पीड़न के पूरे देश में नंबर वन हो चुका है। महिलाओं का अपमान करना, उनका उत्पीड़न करना और उनके बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी करना भाजपा की पहचान बनता जा रहा है। मैं देश की माताओं, बहनों और बेटियों से निवेदन करता हूं कि वे अपने अधिकारों की लड़ाई में आगे आएं। कांग्रेस पार्टी उनके अधिकारों के संघर्ष में उनके साथ खड़ी है। कमलनाथ ने ये ट्वीट किया है। दोनों ही पार्टियां राजनीतिक मुद्दे में महिलाओं पर राजनीति कर रही हैं। महिलाएं किसको वोट दें और किसको ना दें, खैर दोनों ही पार्टियां ये चेत जाएं कि महिलाएं पढ़ लिख गई हैं और वो अपने अधिकार का इस्तेमाल बखूबी करना जानती हैं।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। Dakhal News.
आपके हक में।